तो आज के इस वीडियो के अंदर हम घंस्याम्टेक के 920 सेटप का यहाँ पर देखने वाले हैं तो सबसे पहले समझते हैं कि यहाँ आखिर होता क्या है तो हम किसी भी सेटप को एक सिस्टम के अंदर कोड करते हैं और जब भी मर्केट के अंदर वो सेटप बनेगा तब यहाँ पर अपने आप एंट्री करेगा और अपने आप यहाँ पर एक्सिट कर देगा इसी को हम यहाँ पर एलगो ट्रेडिंग बोलते हैं इसके उपर मैं यह अलग से वीडियो बना दूंगा सबसे पहले हम यहाँ पर इस सेटप के रूल को यहाँ पर समझ लेते हैं कि हमें कब यहाँ पर अपनी एंट्री बनानी है और कब हमको यहाँ पर एक्सिट करना है तो सबसे पहला rule यह है कि market यहाँ पर 100 point ऊपर या फिर 100 point नीचे खुलना चाहिए अगर market 100 point ऊपर खुला है तो हमें 59 की पहली candle का high and low यहाँ पर mark करना है जब इसका high cross होगा तो हम यहाँ पर एक ITM call buy करेंगे जब market 100 point नीचे खुलेगा तो हमें 59 की पहली candle का high and low mark करना है अगर इसका low cross होगा तो हम यहाँ पर एक ITM put buy करेंगे stop loss की अगर बात करें तो अगर यह पहली candle का high and low 150 point से ज्यादा का है तो यहाँ पर अमारा stop loss 100 point कर रहेगा और target यहाँ पर 200 point का रहने वाला है अगर यह पहली candle 150 point से कम है तो इस condition में हमारा stop loss 70 point का रहेगा और target यहाँ पर सेम 200 point का रहने वाला है सेम हम यहाँ पर put side की और pick कर देंगे एंड हम इसको bank nifty के 5 minute के time frame में use करेंगे तो setup आपको यहाँ पर clear हो गया होगा अभी हम यहाँ पर इसके code के बारे में बात कर लेते हैं तो हमने इसको trade tron के अंदर यह logo बनाया हुआ है अगर आपका पर कोई setup है और आप इसको code करवाना चाहते हो तो आप मेरा contact कर सकते हो मैं आपको algo code करके दे दूँगा अभी हम यहाँ पर code के बारे में बात करते हैं तो simple आप यहाँ पर नीचे आओगे तो मैंने यहाँ पर set number one ready किया है जिसके अंदर पहली condition यह है कि market यहाँ पर 100 point ऊपर खूलना चाहिए उसके बाद 59 की पहली channel का जब high cross होगा तो हम वहाँ पर अपनी entry बनाएंगे and entry हम किसमे बनाएंगे तो हमने यहाँ पर एक ITM call buy किया है आप यहाँ पर सी देख सकते हो and इसके exit की अगर बात करें तो पहली condition यह है कि हम यहाँ पर 200 point का target चाहिए या फिर हमारा यहाँ पर stop loss हिट होगा तो उसके अंदर पर दो condition हमने डाली हुई है यानि कि जो 59 के पहली candle है उसकी size 150 point के उपर है तो हमें यहाँ पर 100 point का target लेना है and अगर वो पहली candle 150 point से कम है तो हमें यहाँ पर 70 point का target लेना है same हमने यहाँ पर sell side की और भी किया है and इसका code भी मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ आप चाहो तो इसका यहाँ पर screenshot ले सकते हो and last में हमने यहाँ पर universal exit रखा हुआ है तो I hope आपको यहाँ पर सब कुछ समझ में आ गया होगा and अगर आपको यहाँ पर कोई भी यहाँ गो code करवान हो तब मुझसे contact कर सकते हो तो आज के इस वीडियो के लिए इतना ही जल्द ही मिलें के next वीडियो के अंदर